Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग Bihar SSC third CGL vacancy 2022 यानी कि Sachivalaya Sahayak भर्ती 2022 के लिए बिहार एसएससी के द्वारा पिछले 12 सालों में जितने भी Science के यानी कि विज्ञान के प्रश्न पूछे गए हैं 2011 से लेकर के अब तक, उनमें से हम लोग टॉप 55 क्वेश्चंस को इस वीडियो में कवर करेंगे। देखिए, आज हमारा यह दूसरा वीडियो है Science का। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको टॉप 60 क्वेश्चन को कवर कराया हुआ है जो पिछले 12 सालों में बिहार एसएससी के द्वारा पूछे गए हैं। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो निश्चित रूप से देख लीजिएगा, लिंक आपको आज की इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल पर अगर आप विजिट पहली बार कर रहे हैं, पहली बार हमारे वीडियोज़ को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जो घंटी का निशान है उसको ज़रूर दबा लीजिएगा। इससे क्या होगा कि Bihar SSC third CGL vacancy 2022 से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाएगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त होगा तो कम से कम इसे एक ग्रुप में जहां कहीं भी आप हैं, चाहे टेलीग्राम ग्रुप हो, फेसबुक ग्रुप हो या फिर व्हाट्सएप ग्रुप हो, वहां पर इसको ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर प्रत्येक प्रश्न के नीचे आपको लिखा मिल जाएगा कि यह प्रश्न जो है किस वर्ष और किस एग्जामिनेशन में पूछा गया है। पहले मैं आपको बता दूं कि यह जो वीडियो है बिहार एसएससी के द्वारा पिछले 12 वर्षों में जितने भी एग्जाम कंडक्ट करवाए गए हैं, चाहे वह टेन प्लस टू लेवल का हो यानी कि इंटर लेवल का, या फिर फर्स्ट सीजीएल हो, सेकंड सीजीएल हो, उसमें जितने भी Science के प्रश्न पूछे गए हैं पिछले 12 वर्षों में बिहार एसएससी के द्वारा, उसमें से टॉप 55 क्वेश्चन को इस वीडियो में मैं आपको कवर कराऊंगा। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको टॉप 60 क्वेश्चन को कवर कराया हुआ है। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, प्रश्न है कि यदि एक पेंडुलम से दोलन करने वाली घड़ी को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाएं तो घड़ी होगी। देखिए यह प्रश्न जो है Bihar SSC first CGL PT 2011 में पूछा गया है। जो भी मैं आपको एक्सप्लेनेशन दूंगा उसको आप ध्यान से सुनिएगा। यहाँ पर देखिएगा फ्रेंड्स, आपको पता है कि टी जो होता है directly proportional to root under L upon G होता है। अब इसके कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अर्थात यहाँ पर देखेंगे कि किसी लोलक घड़ी को अगर हम पृथ्वी के तल से ऊपर या नीचे ले जाएं, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी लोलक घड़ी को पृथ्वी के तल से ऊपर या नीचे ले जाएं तो क्या होगा, घड़ी का आवर्तकाल, ये टी जो है आवर्तकाल है, ये क्या होगा, बढ़ जाता है। ठीक है, इसका मतलब है जब आवर्तकाल बढ़ जाता है, इसका मतलब क्या है कि घड़ी सुस्त हो जाती है, घड़ी धीरे धीरे दोलन करती है। इसका कारण क्या है, क्योंकि पृथ्वी के तल से ऊपर या नीचे जाने पर आपने पढ़ रखा है कि ये जो जी का मान है ये क्या होता है, घटता है, यानी कि कम हो जाता है। क्लियर, याद रखेंगे। और आपको पता है कि यहाँ पर प्रश्न में दिया गया है चंद्रमा पर, तो चंद्रमा पर जो जी का मान होता है ये पृथ्वी का एक बटा छः गुना होता है। क्लियर, यानी कि घड़ी क्या होगी, घड़ी जो होगी फ्रेंड्स वो क्या हो जाएगी, घड़ी सुस्त हो जाती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका ए राइट आंसर हो जाएगा। यदि अगर आपसे पूछा जाता कि यदि यही सेम क्वेश्चन होता, यहाँ चंद्रमा पर न दे करके यहाँ पर अगर पूछा होता कि अगर उपग्रह पर ले जाएं तो घड़ी क्या होगी, तो देखिए उपग्रह पर क्या होता है, भारहीनता होता है, और इस भारहीनता के कारण उपग्रह पर जी का मान कितना होता है, जीरो होता है। जी का मान जीरो होगा, अर्थात जो आवर्त काल है वो क्या हो जाएगा, टी क्या हो जाएगा, अगर यहाँ जीरो पुट करेंगे तो ये अनंत हो जाएगा। और ध्यान रखेंगे अनंत जब हो जाएगा तो यह घड़ी जो है काम नहीं करेगी, यानी कि कार्य करना बंद कर देगी, अगर यहाँ पर उपग्रह दिया रहता तब। तो इन सभी पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। और आवर्तकाल जो होता है यह लोलक के द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, यह द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि जब प्रकाश की तरंगे वायु से कांच में होकर के गुजरती है तो कौन से परिवर्त्य प्रभावित होंगे। ये वाला प्रश्न पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको कराया हुआ था, ठीक है। तो ये प्रश्न शायद रिपीट हो गया हो या फिर से पूछ लिया गया हो, इस तरह की संभावना है। तो आपको पता है कि आवृत्ति नहीं बदलती है, आवृत्ति नहीं बदलती है, केवल तरंगदैर्ध्य और वेग बदलते हैं। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर डी में इसका आंसर दिया गया है, केवल तरंगदैर्ध्य और वेग बदलता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, और इससे पहले मैंने हिस्ट्री को भी, पॉलिटी को भी और ज्योग्राफी को अलग-अलग वीडियो में कवर कराया हुआ है। एक वीडियो में हिस्ट्री, कंप्लीट हिस्ट्री को, दूसरे वीडियो में कंप्लीट ज्योग्राफी को और एक वीडियो में कंप्लीट पॉलिटी को मैंने कवर करा दिया था। निम्न में से कौन सा पदार्थ नाभिकीय रिएक्टर में मंदक का काम करता है, बताइएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और ये प्रश्न कई बार कई एग्जामिनेशन में बिहार एसएससी में भी पूछ लिया गया है। अब आपको यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है कि नाभिकीय रिएक्टर, परमाणु रिएक्टर के द्वारा जो है नाभिकीय ऊर्जा को रचनात्मक कार्यों में प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, प्रथम नाभिकीय रिएक्टर एनरिको फर्मी के निर्देशन में अमेरिका के शिकागो विश्वविद्यालय में सन 1942 ईस्वी में बनाया गया था। और देखिए विखंडन अभिक्रिया में, विखंडन अभिक्रिया में उत्पन्न जो न्यूट्रॉन होती है उसकी गति तीव्र होती है और इन न्यूट्रॉनों की गति को मंदित करने के लिए भारी जल डी टू ओ, भारी जल डी टू ओ या ग्रेफाइट का उपयोग मंदक मॉडरेटर के रूप में किया जाता है। तो यही पूछा गया है कि मंदक का काम करता है कौन, तो भारी जल डी टू ओ जिसका सूत्र होता है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, और विखंडन की श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए कैडमियम या बोरोन की लंबी छड़ों का उपयोग किया जाता है। और ये छड़ें जो होती हैं इनको कंट्रोल रॉड्स कहा जाता है, यानी कि नियंत्रक छड़ें कहा जाता है। तो इसको भी याद रखेंगे, अगर नियंत्रक छड़े के रूप में पूछता किसका इस्तेमाल होता है तो कैडमियम या बोरोन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्न में से कौन सा भारी पिंड सायंकाल यानी कि रात्रि में आकाश में सबसे अधिक चमकता है? तो देखिए फ्रेंड्स, यह जो होगा यह शुक्र है, वीनस है। ध्यान रखेंगे यह सबसे गर्म ग्रह है, इसके पास कोई भी उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है, ध्यान रखेंगे। क्लियर। और इसको जो है पृथ्वी की जुड़वा बहन, पृथ्वी की भगिनी, सांझ का तारा, भोर का तारा, इन सब नामों से जाना जाता है। और देखिए अगर हम सूर्य से दूरी के अनुसार बात करें तो सूर्य से दूरी के अनुसार सबसे पहले बुध आता है, फिर शुक्र आता है, यानी कि दूसरे नंबर पर यह आएगा शुक्र ग्रह। पृथ्वी तीसरे नंबर पर आता है, ठीक है। चौथे नंबर पर मंगल आता है, पांचवें नंबर पर बृहस्पति, फिर शनि, अरुण और आखिर में वरुण आता है। तो ये सब भी ध्यान रखेंगे, क्रम पूछा जाता है। पृथ्वी तीसरे नंबर पर, शुक्र दूसरे नंबर पर, पहले नंबर पर बुध ग्रह है। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू वायरस है जिसे एवियन फ्लू वायरस भी कहा जाता है? तो देखिए यहाँ पर बर्ड फ्लू पूछा गया है, तो ये आपका हो जाएगा एच फाइव एन वन। यहाँ मैं लिखता हूँ एच फाइव एन वन। अब यहाँ पर ऑप्शन में देखिए एच फाइव, एच फाइव, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर एच फाइव एन वन दिया गया, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका ए जो होगा राइट आंसर हो जाएगा H five N one. Clear. अच्छा, स्वाइन फ्लू जो होता है, स्वाइन फ्लू, स्वाइन फ्लू के जो वायरस हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा स्वाइन फ्लू को influenza H one N one नाम दिया गया है, एच वन एन वन नाम दिया गया है स्वाइन फ्लू का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि इंसुलिन उत्पादित होता है। इंसुलिन जो उत्पादन होता है यह अग्नाशय से होता है। अग्नाशय के लैंगरहैंस की द्वीपिका के बीटा सेल के द्वारा यह स्रावित होता है। क्लियर। अगर अग्नाशय इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन बंद कर दे तो मूत्र यानी कि जो यूरिन है और जो ब्लड है उसमें शर्करा की मात्रा बढ़ जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर ध्यान देंगे, देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि इंसुलिन के अल्प स्रवण से, इंसुलिन के कम स्रवण से मधुमेह नामक रोग होता है। कौन सा? डायबिटीज, मधुमेह होता है इंसुलिन अगर कम स्रावित होगा। अगर इंसुलिन ज़्यादा स्रावित होता है, अति स्रावण होता है इसका, तो हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग होता है, हाइपोग्लाइसीमिया। ठीक है, इसको भी आप याद रखेंगे। चलिए, रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने लगता है किसमें, किसमें बढ़ता है? तो आपको पता है कि इंसुलिन जो होता है ये अगर आ, कम स्रावित होगा तो अल्प स्रावित होता है, तो इसमें क्या होता है, इंसुलिन की मात्रा जो है रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने लगती है। चलिए राइट आंसर इसका पैनक्रियाज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि हाइड्रोजन के समस्थानिक की संख्या कितनी है। तो तीन समस्थानिक है, आपको पता है कौन कौन से। प्रोटियम, यहाँ पर मैं लिखते चलता हूँ, ये प्रोटियम है, ये आपका ड्यूटीरियम है, ये क्या है, ड्यूटीरियम है, और ये जो है क्या है, ट्राइटियम है। अब यहाँ से अगर न्यूट्रॉन की संख्या पूछा जाएगा इनमें तो इसमें जीरो होगा, क्योंकि वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, टू माइनस वन इसमें एक होगा न्यूट्रॉन की संख्या, इसमें न्यूट्रॉन की संख्या दो होगी। क्लियर। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन कहा जाता है और हाइड्रोजन का ये वाला जो समस्थानिक है जिसको ट्राइटियम कहा जाता है, यह रेडियो सक्रियता को प्रदर्शित करता है।
तो राइट आंसर तीन हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पिच ब्लेंड इसका एक अयस्क है। पिच ब्लेंड जो है यह किसका अयस्क है? तो यह यूरेनियम का है। यूरेनियम को मेटल ऑफ होप कहा जाता है, यानी कि आशा धातु इसको कहा जाता है यूरेनियम को। अगला प्रश्न देखिएगा, यदि एक अवतल दर्पण में वस्तु एवं प्रतिबिंब दोनों वक्रता केंद्र पर हैं तो प्रतिबिंब है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, अगर वस्तु वक्रता केंद्र पर है अवतल दर्पण पर तो इसका प्रतिबिंब भी कहाँ पर बनेगा? वक्रता केंद्र पर ही बनता है। इतना तो आपको पता है। इसमें क्या होगा कि वस्तु जो होता है ये समान आकार का होता है। वस्तु जो होता है ये समान आकार का होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसकी प्रकृति कैसी होती है? तो यह उल्टा तथा वास्तविक होता है, उल्टा तथा वास्तविक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि विटामिन ए मुख्यतः कहाँ संग्रहित होता है? विटामिन ए जो है यह लीवर में, यकृत में यह संग्रहित होता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है और विटामिन ए की कमी से रतौंधी या जीरोप्लेथेल्मिया नामक रोग होता है। ठीक है, इन दोनों को ध्यान रखेंगे। देखिए, मादा क्यूलेक्स मच्छर निम्नलिखित में से किस रोग की वाहक है? मादा क्यूलेक्स जो है ये फाइलेरिया रोग का वाहक है। मलेरिया का आपको पता है मादा एनाफिलिस मच्छर होता है और रिंग वर्म या दाद जो है ये कवक के कारण होता है, फंगी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ पर है? थायराइड ग्रंथि का स्थान आपसे पूछा जा रहा है, तो थायराइड ग्रंथि जो है गले के स्वर तंत्र यानी कि लैरिंग्स के नीचे, यहाँ मैं लिखता हूँ लैरिंग्स, ठीक है, अंग्रेजी में भी मैं लिख देता हूँ लैरिंग्स के नीचे स्थित होता है। ठीक है, और थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन नामक हार्मोन जो होता है ये स्रावित होता है और थायरॉक्सिन की कमी से ग्वाइटर रोग होता है। ग्वाइटर, मैं लिखता हूँ ग्वाइटर रोग होता है थायरॉक्सिन की कमी से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, तो ये आपका कहाँ हो जाएगा? गला हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिए निम्न में से कौन पोलियो का कारण है? पोलियो जो होता है ये वायरस के कारण होता है। किसके कारण होता है? वायरस के कारण। पोलियो की टीका का खोज किसने किया था? जोनस साल्क ने किया था। अच्छा, पोलियो ड्रॉप की खोज अगर पूछा जाए तो एल्बर्ट सैबिन ने किया था। एल्बर्ट सैबिन ने पोलियो ड्रॉप की खोज किया था और पोलियो का टीका पूछेगा तो जोनस साल्क ने किया था। ठीक है, जोनस साल्क ने किया था। चलिए अगला प्रश्न है कि एलिसा जांच किस रोग की पहचान करती है? अच्छा, एलिसा का फुल फॉर्म क्या होता है? Enzyme linked immunosorbent assay. Enzyme linked immuno, यहाँ मैं लिखता हूँ इम्यूनो सॉर्बेंट, ठीक है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है। और एलिसा जांच एड्स में किया जाता है, तो option number D right answer हो जाएगा। एड्स जो होता है यह वायरस से होने वाला रोग है। तीन तत्व जिनका उपयोग रासायनिक उर्वरकों में सर्वाधिक होता है, तो ये एनपीके होता है, आपने पढ़ा भी होगा, नाइट्रोजन, उसके बाद फास्फोरस और पोटेशियम। तो यहाँ पर देखिएगा nitrogen, phosphorus, potassium option number B में दिया गया है।
अगला प्रश्न है हमारा कि पेनिसिलिन की खोज किसने किया था? अच्छा, पेनिसिलिन की खोज जो है यह किसने किया था? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। कब किया था? तो 1928 में किया था और इसके लिए अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को 1945 में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। अगला प्रश्न पढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से गलत युग्म को चिन्हित करें, इसमें से गलत कौन सा है? अच्छा, डायनामाइट की खोज किसने किया था? तो डायनामाइट का खोज अल्फ्रेड नोबेल ने किया था, अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। यहाँ मैडम क्यूरी दिया गया है तो यही वाला गलत दिया गया है। बाकी देखिए टेलीफोन ग्राहम बेल सही है, टेलीविजन जेएल बेयर्ड सही है और स्टीम इंजन जेम्स वाट ये भी जो है सही दिया गया है। तो गलत पूछा है तो option number A right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न करेंगे कि इलेक्ट्रिक बल्ब में फिलामेंट बना होता है, तो इसका जो फिलामेंट होता है यह किसका बना होता है? बताइएगा राइट आंसर इसका टंगस्टन का बना होता है, ठीक है। अच्छा, विद्युत हीटर में नाइक्रोम का इस्तेमाल किया जाता है। अम्ल वर्षा किनके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होती है? अम्ल वर्षा होता है, यहाँ पर देखिए सभी ऑप्शन को देख लीजिए, तो ये होता है नाइट्रस के ऑक्साइड और sulphur dioxide. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अम्ल वर्षा पूछा गया है, सभी ऑप्शन को एक बार देख लीजिए, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए क्लोरोफिल एवं हीमोग्लोबिन में क्रमशः युक्त है, तो देखिए क्लोरोफिल में कौन सा धातु होता है? मैग्नीशियम, और हीमोग्लोबिन में लौह धातु पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी मैग्नीशियम और लौह क्रमशः हो जाएगा, chlorophyll magnesium haemoglobin Fe. Next question है कि वनस्पति तेल के वनस्पति घी बनाने हेतु किस गैस का उपयोग किया जाता है? मैंने आपको बताया था तेलों का हाइड्रोजनीकरण, ठीक है, इसमें हाइड्रोजन गैस होता है और यह निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में हाइड्रोजनीकरण कराया जाता है। निकेल उत्प्रेरक, अगर कैटलिस्ट पूछेगा तो ये निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि इसका ऑक्सीकरण सदैव माइनस वन होता है, तो ये है आपका कौन सा, इसमें से फ्लोरीन होता है। फ्लोरीन जो है सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न कि सी ओ टू के एक मोल में होते हैं, एक मोल में जो होता है, बताइएगा राइट आंसर इसका, एक मोल में क्या होता है? तो एक मोल में सभी ऑप्शन को देखिए, यहाँ पर ये होता है छः गुना दस के पावर तेईस कार्बन के परमाणु, और इसको यह जो संख्या है यह अवोगाद्रो संख्या, अवोगाद्रो नंबर कहलाती है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। सी ओ टू के एक मोल में कितना होता है? तो छः गुना दस के पावर तेईस कार्बन के परमाणु होते हैं, ठीक है, इसको एवोगाद्रो नंबर कहा जाता है। तो ये ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए डी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए इसकी पोषण विधि हेलोफाइटिक है। अच्छा, हेलोफाइटिक न्यूट्रिशन जो होता है, ध्यान से सुनिएगा, स्वपोषी पोषण के समान होता है, जिसमें कि कार्बन, यहाँ देखिए कार्बनिक कच्ची सामग्री को, यह स्वपोषी पोषण के समान होता है होलोफाइटिक न्यूट्रिशन, जिसमें कार्बनिक कच्ची सामग्रियों को सौर ऊर्जा की सहायता से कार्बनिक अवस्था से परिवर्तित करने के लिए बाहर से प्राप्त किया जाता है। और इस प्रकार का पोषण जो होता है होलोफाइटिक जो न्यूट्रिशन होता है यह यूग्लिना में होता है। किसमें होता है? यूग्लिना में होता है। अच्छा प्रश्न है, ध्यान रखेंगे।
उसके बाद देखिएगा कि यह श्वसन श्रृंखला का उपयोग कर पादप कोशिका में ऊर्जा का उत्पाद करता है। तो यह कौन है? यह माइटोकॉन्ड्रिया है। इसको क्या कहा जाता है? कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है। राइबोसोम को क्या कहा जाता है? कोशिका की प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। अच्छा, एक लाइसोसोम होता है, इसको क्या कहा जाता है? कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। बोरेक्स किसका अयस्क है? बोरेक्स जो है यह किसका अयस्क है? तो यह सोडियम का है, ठीक है, सोडियम का। निम्नलिखित में से कौन मनुष्य के शरीर में स्थित दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है? अच्छा, मैं 55 क्वेश्चन इसमें कराऊंगा, आप सिर्फ गलत जितने क्वेश्चन का आंसर आप दिए होंगे उसका आप कमेंट करके बताएंगे कि आपने इतना प्रश्न का आंसर गलत दिया। मैं समझ जाऊंगा कि कितने प्रश्नों का आंसर आपने सही सही दिया है। आप या फिर आप अगर काउंट कर सकते हैं तो कमेंट करके अपने सही प्रश्नों का आंसर बता दीजिएगा कि इतने प्रश्न मैंने सही किए थे। तो देखिए दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि पूछा गया है, तो ये कौन सा हो जाएगा फ्रेंड्स, बताइए राइट आंसर। अच्छा, सबसे बड़ा आंतरिक अंग जो होता है और सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर होता है। यहाँ दूसरा पूछा गया है शरीर में दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि, तो ये अग्नाशय हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि वायु प्रदूषण का सूचक कौन है? तो इसमें कौन सा है वायु प्रदूषण का? लाइकेन होता है। यहाँ पर देखिए कवक, अ, काई लाइकेन दिया गया है। किस कारण समुद्र नीला दिखाई देता है? समुद्र जो है नीला दिखाई किसके कारण से होता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेकिंग पाउडर के रूप में किसका उपयोग किया जाता है? तो बेकिंग पाउडर के रूप में जो है यह बेकिंग पाउडर खाने वाला सोडा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट, इसका फॉर्मूला यहाँ लिख देता हूँ, N A H C O three होता है। Option number B right answer हो जाएगा। ये धोने वाला सोडा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और सोडियम क्लोराइड नमक है खाने वाला। मानव शरीर में गुणसूत्रों के कितने जोड़े पाए जाते हैं? जोड़ा पूछा गया है तो 23 जोड़ा, संख्या पूछा जाएगा तो 46 हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान से इस तरह के प्रश्न को सॉल्व करेंगे। हो सकता है ऑप्शन में देखिए यहाँ दिया भी गया 46, तो गलती से आपको 46 लग जाएगा। जोड़ा पूछा गया तो 23 लगाना है। उसके बाद देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अधिकतम होती है, तो अधिकतम यह होती है लाल रंग के प्रकाश में। आपको पता भी है कि लाल रंग का प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे ज़्यादा होता है और बैगनी का सबसे कम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है काला जर किस कारण होता है? काला जर ध्यान से सुनिए, देखिए काला जर जो होता है इसमें क्या होता है, रोगी को तेज बुखार होता है, तेज बुखार होता है काला जर में। और काला जर लिस्मैनिया डोनोवानी, यहाँ मैं लिखता हूँ देखिए लिस्मैनिया डोनोवानी नामक प्रोटोजोआ से फैलता है, ठीक है। और इस परजीवी का जो वाहक होता है, प्रोटोजोआ हिंदी में परजीवी कहा जाता है, इस प्रोटोजोआ का वाहक सैंड फ्लाई यानी कि बालू मक्खी होता है, बालू मक्खी, सैंड फ्लाई यानी कि बालू मक्खी होता है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा राइट आंसर, इसका क्या हो जाएगा, लिस्मैनिया, ऑप्शन नंबर इसका लिस्मैनिया डोनोवानी मैंने बताया। चलिए प्रोटोजोआ है ये, रक्त के थक्का को जमाने में क्या मदद करता है?
अच्छा, अब तो ये आपको बहुत सिंपल लग रहा होगा कि यहाँ रक्त प्लेटलेट्स दिया गया है, ठीक है। रक्त प्लेटलेट्स को एक और नाम से जाना जाता है, इसका नाम है थ्रोम्बोसाइट्स। क्या है, यहाँ मैं लिखता हूँ थ्रोम्बो, यहाँ मैं लिख देता हूँ, ठीक है, थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बोसाइट याद रखेंगे आप, ठीक है। अब क्या है कि ऑप्शन में आपको रक्त प्लेटलेट्स कम मिलेगा, सीधे थ्रोम्बोसाइट दिया जाएगा, तो थ्रोम्बोसाइट भी इसका नाम है, ध्यान रखेंगे। अच्छा, श्वेत रक्तकण का क्या नाम है, ल्यूकोसाइट है, ल्यूकोसाइट क्या नाम है इसका, ल्यूकोसाइट्स इसका नाम है, ठीक है। और लाल रक्तकण का एरिथ्रोसाइट, यहाँ मैं लिखता हूँ एरिथ्रो, एरिथ्रोसाइट्स, तो ये नाम आप याद रखेंगे आप, ठीक है। हो सकता है पूछा जाए लाल रक्त कण ना दे करके कहीं कहीं आपको पता है इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है लाल रक्त कण का, तो वहाँ एरिथ्रोसाइट दे दिया जाए, श्वेत रंग का ल्यूकोसाइट दे दिया जाए और यहाँ पर थ्रोम्बोसाइट दे दिया जाएगा, तो क्या करेंगे। इसलिए ये नाम याद रखना है, रक्त प्लेटलेट थ्रोम्बोसाइट भी इसको कहा जाता है। देखिए पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है, पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है, बताइए पेप्सिन प्रोटीन को पचाता है और पेप्सिन जो होता है यह प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है, ठीक है, पेप्टोन में बदल देता है। क्लियर, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, अग्ना आमाशयिक रस में पाया जाता है या पेट में, आमाशय में पाया जाता है, ठीक है। आमाशयिक रस जो होता है एच सी एल, ध्यान रखेंगे, option number C right answer हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर देखिए अग्नाशय में याद रखेंगे, अग्नाशय में आपका हो जाएगा ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन एंजाइम पाया जाता है, यहाँ मैं लिखता हूँ ट्रिप्सिन, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है, तो ये अग्नाशय में पेप्सिन, आमाशय में, अब अपना आमाशयिक रस में, और लार में टाइलिन, लार में टाइलिन और लाइजोजाइम नामक जो है ये इसमें पाया जाता है एंजाइम लाइजोजाइम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रश्न है कि जरा दृष्टि के उपचार में किस दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, जरा दृष्टि जो होता है इसमें ना ही निकट की वस्तु व्यक्ति देख पाता है और ना ही दूर की वस्तु, ठीक है। तो इसके लिए बाईफोकल लेंस, जिसमें दोनों प्रकार का लेंस होता है, उत्तल और अवतल, ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पर उत्तल लेंस होगा, अगर हम उत्तल लेंस अगर बात करें तो उत्तल लेंस का इस्तेमाल किसमें किया जाता है, दूर दृष्टि दोष में, और अवतल लेंस का जो होता है ये निकट दृष्टि दोष में किया जाता है। और देखिए एक अबिंदुकता होता है, अबिंदुकता, इसमें बेलनाकार सिलेंड्रिकल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ट्यूबलाइट के अंदर किसका मिश्रण होता है, तो मरकरी वेपर और ऑर्गन होगा इसमें, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्सरे जो होता है, एक्स किरण एक उदाहरण है, तो एक्स किरण की खोज रॉन्टजन ने किया था और यह एक विद्युत चुंबकीय तरंग या अयांत्रिक तरंग है, या अयांत्रिक तरंग दोनों याद रखेंगे, यानी कि यह एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी है और नॉन मैकेनिकल वेव भी है, ठीक है। तो यह आपका हो जाएगा विद्युत चुंबकीय हो जाएगा और अयांत्रिक भी ध्यान रखेंगे, नॉन मैकेनिकल वेव।
चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि सोलर कुकर में किसका उपयोग किया जाता है? तो सोलर कुकर में जो है अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, अवतल दर्पण हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि मेंडलीफ के आवर्त सारणी में ऊर्ध्वाधर कॉलम को क्या कहा जाता है? तो देखिए ऊर्ध्वाधर कॉलम को जो है समूह कहा जाता है, यानी कि इसको ग्रुप कहा जाता है, और जो क्षैतिज है उनको पीरियड यानी कि आवर्त कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बैगनी रंग का तरंग दैर्ध्य होता है, तो मैंने बताया सबसे कम होता है बैगनी का और सबसे अधिक जो होता है ये लाल रंग का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से सबसे भारी तत्व कौन सा है? तो इसमें से सबसे भारी तत्व ओस्मियम हो जाएगा। ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। ट्रांसफार्मर ध्यान रखेंगे एक ऐसी युक्ति है जिसमें बिना विद्युत शक्ति नष्ट किए हुए प्रत्यावर्ती धारा के विद्युत वाहक बल का मान बढ़ाया या घटाया जा सकता है। यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करती है। तो ये प्रत्यावर्ती धारा हो जाएगा एसी करंट, अल्टरनेटिंग करंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसे कोशिका की आत्महत्या की थैली, मैंने बताया था आत्महत्या की थैली कोशिका का कहा जाता है लाइसोसोम को। तो यहाँ देखिए लाइसोसोम दिया गया है। राइबोसोम जो होता है ये प्रोटीन फैक्ट्री होता है, और आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस कहा जाता है, और गोल्जिकाय जो है इसको यातायात प्रबंधन कहा जाता है कोशिका का। निम्नलिखित में से कौन सा लौह अयस्क सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला है? तो सर्वोत्तम गुणवत्ता वाला मैग्नेटाइट हो जाएगा। ये सभी लौह अयस्क ही है इसमें। निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्मी ईंधन नहीं है? जीवाश्मी ईंधन इसमें से कौन सा नहीं है? तो पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और कोयला जीवाश्मी ईंधन है, और ये नहीं पूछा गया तो परमाणु ऊर्जा हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का स्रोत गैर नवीकरणीय है? गैर नवीकरणीय यानी कि नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स, इनके भंडार सीमित होते हैं और इनको प्राकृतिक क्रियाओं के द्वारा पुनरुत्पादन नहीं किया जा सकता है। तो इसमें से देखिए गैर नवीकरणीय जो है आपका कौन सा हो जाएगा, बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो गैर नवीकरणीय की अगर हम बात करें तो कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये सभी जो हैं आपके गैर नवीकरणीय यानी कि नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स हैं। तो यहाँ पर देखिएगा कोयला दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पवन, जल विद्युत और सौर, ये जो है ये नवीकरणीय यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंसुलिन तथा ग्लूकागॉन हार्मोन शरीर में किससे स्रावित होता है? तो मैंने बताया था इंसुलिन जो स्रावित होता है यह अग्नाशय से, पैनक्रियाज से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माँ के दूध में पाया जाने वाला जो प्रतिरक्षी है ये इनमें से कौन सा है? ये भी अच्छा प्रश्न है। ऑप्शन नंबर ए आईजीए होगा इसका राइट आंसर। यदि विद्युत प्रतिरोध कम करना हो तो प्रतिरोधकों की संख्या को किसमें, किससे जोड़ना चाहिए? तो इनको पैरेलल जोड़ना चाहिए, समानांतर जोड़ना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विद्युत के हीटर में कौन सी सामग्री प्रयुक्त होती है? तो मैंने बताया था नाइक्रोम होता है विद्युत हीटर में। टंगस्टन किसमें होता है? तो ये आपका विद्युत बल्ब में। हल्दी पौधे के इस भाग से प्राप्त होता है, तो ये हल्दी जो होता है ये आपका क्या हो जाएगा? तना हो जाएगा। Option number A right answer हो जाएगा।
उसके बाद देखिए पीलिया रोग से रुधिर में निम्न की मात्रा बढ़ जाती है। तो पीलिया रोग में जो होता है आपका रुधिर में बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है। पीलिया जॉन्डिस यकृत से संबंधित रोग है। इनमें से कौन सी सबसे बड़ी ग्रंथि है? तो लीवर जो है, यकृत जो है, यह सबसे बड़ी ग्रंथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन मास्टर ग्रंथि कहलाती है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, अपना स्कोर बता दीजिए, ठीक है। पचपन क्वेश्चन मैंने आपको करवाया है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसको शेयर कर दीजिएगा कम से कम एक।